हाय दिस इज़ मिराज और आप हैं मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का मुद्दा जो है वो ये है कि इतने सारे लीडर्स ATC coin में जुड़े हुए हैं, इतने सारे यूट्यूबर्स ATC coin में हैं। तो चलिए उन यूट्यूबर्स और ATC coin के उन लीडर्स के बारे में फिर से एक बार मैं डिस्कस कर लेता हूँ, जो इतने सारे पैन चोर लीडर्स थे, वो सारे के सारे ना कहीं चुरा के कहीं निकल लिए यार, पैन चोर। ओके दोस्तों, इसमें सबसे पहले मैं मिस्टर पुष्पेंद्र जी से कहना चाहूँगा thank you so much for this kind of support and this kind of patience level कि आप इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी लोगों को इस लेवल पे कन्विंस कर रहे हो कि अपने अपने आप को बिल्कुल मतलब पूरा दे रखा है आपने इस कॉइन के लिए कि किसी भी तरह से ये कॉइन बच जाए। आई सल्यूट यू सर कि आप इतनी अच्छी मेहनत कर रहे हो और होप सो कि इस कॉइन को हम सब मिलके बचा सकें। मगर कुछ ऐसे सच हैं जिनको हकीकत में सच ही बताओ तो अच्छा है। कुछ लोग हैं अभी भी जो चीज़ों को तोड़ मरोड़ के पेश कर रहे हैं, वो बिल्कुल गलत है, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। सो प्लीज़ ऐसे लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कोई भी बात फेयर बोलो, क्लियर बोलो, पॉइंट टू पॉइंट बोलो। मैं बोल रहा हूँ और सबके सामने बोल रहा हूँ फिर से कि जो बात है वो सच बोलो। चलिए कुछ लीडर्स से मिलवाता हूँ सर आपको। पहला लीडर्स हैं यहाँ पर, ये इन साहब की ज़रा बात सुनिए थोड़ी सी।
और क्रिप्टो करेंसी का नाम है, ध्यान देना, क्रिप्टो करेंसी जो अपना ATC है, यानी क्रिप्टो करेंसी का फादर है बिटकॉइन। और जब तक बिटकॉइन रहेगा अपनी ATC coin को कुछ नहीं होगा, और कुछ समय होगा कि ATC coin बिटकॉइन को बीट करेगा। जी हाँ साहब, तो डर।
बस वेरी गुड सर, ये वाला जो पेशेंस है ना, ये आ, हमें हर एक लीडर्स के अंदर चाहिए था। बट लीडर से पहले ना ये वाला पेशेंस हमें मिस्टर सुभाष जी के अंदर चाहिए था। आप वो बता तो रहे हो कि ये ATC coin बिटकॉइन को बीट कर देगा, मगर जब इंसान कोई मंजिल चूज़ करता है ना, उस मंजिल के रास्ते भी वैसे ही होने चाहिए। क्या है हमारे पास ऐसा जिससे हम ये कह सके कि हाँ ये ATC coin बिटकॉइन को रीड कर देगा? मैं कह रहा हूँ बिटकॉइन तो बहुत दूर की बात है सर। ATC coin को आप उसकी हदों में रह के जो उसके एक्चुअल प्रोमिसेस हैं उसमें ही चला लो तो भी शायद बहुत बड़ी बात हो जाएगी। आप सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पे काम कर लो, दो चीज़ें भी अगर आप सही कर लोगे ना तो शायद शायद सोच सकते हो कि ये कुछ बिटकॉइन जैसा बन जाए। पहली चीज़ आपका क्रिप्टो इनबॉक्स जो सिर्फ सिक्सटी परसेंट ठीक काम करता है, सिक्सटी परसेंट, बाकी के फोर्टी परसेंट उसमें प्रॉब्लम्स ही रहती हैं। फोर्टी परसेंट जब इतना बड़ा इतना बड़ा सर्वर है, इतनी इतने सारे जो आपकी आईटी टीम है, इतने स्ट्रॉन्ग, या तो आपने बंदे नहीं बिठा रखे वहाँ पे सर, इतना पैसा आ चुका है कि आप अच्छे आईटी वाले हायर करके एक अच्छा प्लेटफॉर्म बना सकते हो, अच्छी सर्विस दे सकते हो। वो क्यों नहीं मिल रही है? वो सर्विस नहीं मिलेगी तो सर आपके कस्टमर तो टूटेंगे ही, नेगेटिव होंगे।
ये तो आप प्रैक्टिकली कोई भी बता सकता है कि अगर एक इंसान एक शॉप खोल के बैठा है, अगर वो सर्विस अच्छी नहीं देगा तो उसके पास कोई कस्टमर नहीं जाएगा। एक बहुत अच्छा शॉपकीपर जिसके पास एक लाख लोग शॉपिंग करते हैं, एक लाख लोग उसकी दुकान पे जाते हैं, अगर वो अच्छी सर्विस नहीं देगा तो उसके एक लाख लोगों में से एक हज़ार भी नहीं बचेंगे, वो उसका शॉप से सामान खरीदना छोड़ देंगे। ये प्रैक्टिकली हर किसी ने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया हुआ है, तो फिर यहाँ पे उस एक्सपीरियंस को क्या हो गया, कहाँ गया वो एक्सपीरियंस? क्यों लोग इस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं कि क्यों सर्विस क्यों नहीं दे पा रहे हो यार? सिर्फ सर्विस ही दे दो, कुछ मत करो, सिर्फ वो सर्विस दे दो। पहली चीज़ तो आपका क्रिप्टो इनबॉक्स, आप उसे प्लीज़ अगर कर सकते हो, मैं 90% नहीं बोलूँगा, उसे 100% सही करके दो, फिर देखो ये क्या होता है। दूसरा जो आपका ओहो कैश का आपने बोला था, सर ओहो कैश भी मत चलाओ, छोड़ दो उसको, कोई दिक्कत नहीं है। आप सिर्फ दो या तीन जगह पे इसको लिस्टेड कर दो जहाँ पर इसकी ट्रेडिंग हो जाए, या तो ट्रेडिंग दे दो या फिर कोई ऐसा जगह या ऐसा पोर्टल दे दो सर जहाँ से कम से कम इसका विड्रॉल कुछ लोग लगा सकें। क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग भी अगर आप देखोगे तो वो ये तय होता है कि अगर 45 दिन के अंदर आपने जिसका पैसा इन्वेस्ट कराया उसको पैसा अगर वापस दे नहीं दिया तो आप पर लीगल केस हो सकता है। सर ये मैं पढ़ी हुई बात बोल रहा हूँ, आप चाहो तो फिर से पढ़ लेना, मैंने अच्छे से पढ़ के इस बात को बोला है। जो लोग ये बोलते हैं ना कि अनपढ़ लोग वीडियो बनाते हैं, सर अनपढ़ लोग भी कई बार ना पढ़े लिखों से ज़्यादा अच्छी बातें कर जाते हैं। अगर मेरी बात जहाँ पहुँच रही है ना वहाँ पहुँच गई होगा तो थैंक यू सो मच, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाना चाहता। एनीवेज, दूसरी चीज़, दूसरी एक और जो हमारे बड़े सीनियर लीडर हैं, मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी और बहुत इज्जत करता हूँ उनकी, उनकी भी एक बात मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको। तो चलिए इनकी एक और बात सुनते हैं।
अगर कहीं पे हम गलत होते तो शायद आज कंपनी का ऑफिस बंद होता, आज कंपनी की वेबसाइट बंद होती, आज नोवा एक्सचेंज के ऊपर आपका ATC ट्रेड ना कर रहा होता और शायद ये अभी तक ज़ीरो पहुँच गया होता अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होती। तो आप।
Very good sir, I agree with your opinion. मैं बिल्कुल मानता हूँ कि ये सारी चीज़ें हैं, बट क्या फ़ायदा है उस वेबसाइट का जिस वेबसाइट पे कोई चीज़ ठीक से काम नहीं कर रही हो, तो वो चले ना चले एक ही बात है। मैं आपको नेगेटिव नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ उस चीज़ को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि रादर देन टू फोर्स के आप किसी चीज़ को इतना फोर्स करवा रहे हो कि नहीं ये सही है इसी को एक्सेप्ट करो, ये सही है इसी को एक्सेप्ट करो। यार आपको मुझे ये समझाने की और कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये सही है, आप उसे सही कर दो, वो ऑटोमेटिकली मुझे समझ आ जाएगा जब मैं उसको चलाऊंगा कि ये सही है। आपकी ऑफिस से बंद नहीं हुए, कोई बात नहीं, अभी नहीं हुए, अगर यही सिचुएशन चलती रही, जेवरिया सर सामने नहीं आए, सर टू बी फ्रैंक बुरा मत मानना I am sorry to say but आपकी फेस वैल्यू पे पैसा नहीं लगाया गया है। पैसा जो लगा है वो मिस्टर सुभाष जी की फेस वैल्यू पे लगा है और उनकी बातों पे लगा है। सो, कोई भी लीडर जो कोई भी लीडर ये आकर के कहता है कि मेरी बात को सुनो मेरी बात का विश्वास करो sir you are not the owner of this ATC coin registration आपके नाम से नहीं है। कल को आप क्या आप रिटर्न में गारंटी लिख के ले सकते हो कि आप वो सारे लोगों का पैसा रिटर्न करोगे? आपकी इस वीडियो में कई सारी बातें और भी हैं जो मैं आपको फिर से दोहराना चाहता हूँ। आप बोल रहे हो कि एबीपी न्यूज़ ने एक छोटी सी न्यूज़ बना करके ATC coin को बदनाम करने की कोशिश करी है। Sir ABP news two millions viewer लेके बैठा है अपने यूट्यूब पे। उसकी एक छोटी सी गलत न्यूज़ भी दो मिलियन लोगों के पास पहुँचती है। और आप और मैं और पुष्पेंद्र जी और भी अगर लीडर मिला करके सारे अपने व्यूवर्स और सारे अपने जो सब्सक्राइबर है ना काउंट करेंगे तो लाख भी नहीं पहुँच पाएँगे ठीक से। लाख भी पहुँच गए तो दो लाख पे पहुँच जाओगे ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम। वो बंदा दो बिलियन लोगों के साथ में सामने एक न्यूज़ फ्लैश कर रहा है और हम दो लाख लोगों तक भी अपनी बात नहीं पहुँचा पा रहे हैं तो उस चीज़ को कैसे फ्लैश कर देंगे? सही आंसर इसका ये था कि अगर एबीपी न्यूज़ ने हमारे ऑफ़िस में घुस के वीडियो बना के वायरल करी है, उनको वहीं के वहीं बिठा करके क्यों क्लियर नहीं किया गया? क्यों उसी वक्त वो सारे डॉक्यूमेंट्स या जो उनकी क्वेरी थी, जो भी उनके क्वेश्चंस थे, वो किसी सीनियर लीडर ने या किसी सीनियर पर्सन ने या किसी वकील ने या किसी भी बंदे बंदे ने वहाँ पे बैठ के उनसे क्लियर क्यों नहीं किया? आपकी बात ये भी एग्री करता हूँ कि दूसरी कॉइन्स कंपटीशन में तो सर कंपटीशन उसी के लिए अच्छा होता है जब कुश्ती होती है ना अखाड़े में, जो पहलवान ज़्यादा ताकतवर होता है तो वही जीतता है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। जिसने जिसको पटकी दे दी वो जीत गया। यहाँ पर सर आपके कॉइन को और आपकी कंपनी को और आपके प्रोसेस को हर कोई ब्लेम कर रहा है। आप उससे ना गलत साबित करने की बजाय आप हम लोगों को और हमारे जितने बाकी जो इन्वेस्टर्स हैं, जिन जो अभी इनसे बाद में जुड़े थे, उन लोगों को ये फोर्स कर रहे हो कि और पैसा इन्वेस्ट करके कॉइन को ऊपर ले आओ। चलिए आपकी बात बड़ी करता हूँ कि लोगों ने पैसा इन्वेस्ट करके इस कॉइन को ऊपर ले भी आए, तो जो बाकी की सर्विसेज अभी तक वैसी की वैसी चल रही थी, इतनी पुअर, आगे भी वो वैसी चलेंगी, इस चीज़ की क्या गारंटी है? आप एक काम करवा दो, मैं आपकी बात अग्री करता हूँ और बहुत सारे लोग एग्री करेंगे इस मैसेज में और इस वीडियो में कि आप जितने भी कॉइन क्रिप्टो इनबॉक्स में पड़े हैं सभी के, वो सारे के सारे आप नोवा एक्सचेंज पे ट्रांसफ़र करवा दो हमारे। We are we fully support you, हम कहीं से कहीं तक भी पीछे नहीं हटने वाले। सर प्रॉब्लम हमारी वो नहीं है कि नोवा एक्सचेंज पे जो ट्रेड हो रही है वो गिर रही है या अप हो रही है। वो गिर रही है तो सबको पता है कि पैसे नीचे वो कॉइन के गिरने वाले हैं, मगर प्रॉब्लम जो एक्चुअल वहाँ पे आ रही है जहाँ सबसे ज़्यादा लोगों का इन्वेस्टमेंट है। आज आपके लीडर्स क्यों भाग रहे हैं, आज आपके जो इतने सारे इन्वेस्टर हैं क्यों भाग रहे हैं? आप उन्हें ना पकड़ के आप अपनी सर्विस को ठीक कर लेते तो वो लोग क्यों जाते, वो सारे के सारे क्यों चले गए? उसका सीधा सा रीज़न सर यही है कि आपकी सर्विस और आपकी डिलीवरी वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ये चीज़ एक्सेप्ट कर लो, और इस चीज़ पे अमल कर लो, उन चीज़ों को ठीक कर लो, वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो शायद सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अदरवाइज़ जो हालात आज हैं उससे भी ज़्यादा होने वाले हैं। जैसे आप बोल रहे हो ज़ीरो पे जाने वाला है नोवा एक्सचेंज पे, तो ज़ीरो पे भी चला जाएगा। ये सर्विस के साथ तो आपका ज़ीरो पे क्या माइनस में भी जा सकता है। बेहतर है बाकी सारी चीज़ों पे फोकस करने से बेटर है ये प्रूफ करो कि कोई अगर हमें गलत कह रहा है तो हम उसे ये प्रूफ करें कि बेटा गलत हम नहीं, गलत तू है। क्यों प्रूफ नहीं कर पा रहे हो आज तक? पहले भी मैंने एक वीडियो में ये कहा था कि नोवा एक्सचेंज ने आपको गलत साबित किया, क्रिप्टो इनबॉक्स को बोला है कि don't faith on crypto inbox, आज तक भी उसका जवाब नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्योंकि कहीं ना कहीं शायद अपने ही सिक्के में खोट है, तो उस खोटे सिक्के को अब ज़्यादा टाइम तक सर आप नहीं चला पाओगे। प्लीज़ समझो इस बात को। Thank you so much. अगर ये बात मेरी लोगों तक पहुंच जाए तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, बैड या गुड कैसे भी कीजिए, बट मैनर्स में रह के कीजिए, क्योंकि अगर मैनर्स में रह के कमेंट नहीं करोगे तो फिर थैंक यू सो मच. आपको पता ही है, do whatever you want to do, but don't trouble your mother and sister over here. Thank you so much. Thank you.